Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर भारत की प्रमुख नदियों से संबंधित जनरल नॉलेज के, सामान्य ज्ञान के, भूगोल के पूरे 50 क्वेश्चन इस वीडियो पे लेकर आया हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, कौन सी नदी बंगाल का शोक ने शोक के नाम से प्रसिद्ध है? तो किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल पचास क्वेश्चन है, पचास में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, खुद का नॉलेज चेक करना है। तो कृपया जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। तो इसका सही उत्तर है दामोदर नदी। तो दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। चलते हैं अगले question. Question number two, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है? किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका उत्तर है गोदावरी नदी। तो गोदावरी नदी, यहाँ पे गोदावरी है, क्षमा चाहते हैं, गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है और अपनी पवित्रता के पवित्रता के कारण दक्षिण के गंगा के नाम से कावेरी नदी को जाना जाता है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। अगला question, question number four, very very important question है ये। भारत की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? भारत की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। इसका सही उत्तर है माही नदी। कर्क रेखा को दो बार काटती है माही नदी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल किस नदी पर स्थित है? विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल किस नदी पर स्थित है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। तो इसका सही उत्तर है चेनाब नदी पर स्थित है विश्व का सबसे लंबा, सबसे ऊंचा रेल पुल। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की किस नदी को लवणीय नदी कहा जाता है? भारत की किस नदी को लवणीय नदी कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है लूणी नदी। तो लूणी नदी को लवणीय नदी कहा जाता है। Question number seven, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। गंगा की दो प्रमुख धाराएं कौन सी है?
गंगा की दो प्रमुख धाराएं कौन सी है? तो इसका सही उत्तर है भागीरथी और अलकनंदा। तो भागीरथी और अलकनंदा गंगा की दो प्रमुख धाराएं हैं, धाराएं है। क्वेश्चन नंबर एट, भारत में सतलुज नदी का प्रवेश द्वार किस दर्रे को कहते हैं? भारत में सतलुज नदी का प्रवेश द्वार किस दर्रे को कहते हैं? तो इसका सही उत्तर है सिप किला। तो भारत में सतलुज नदी का प्रवेश द्वार किस दर्रे को कहते हैं? सिप किला दर्रे को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, हिमालय पर पार की नदियां है। हिमालय पार की नदियां है। तो इसका उत्तर है ब्रह्मपुत्र सिंधु सतलज। ब्रह्मपुत्र सिंधु सतलज है हिमालय पार की नदियां। क्वेश्चन नंबर टेन, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर पद्मा नाम से जाना जाता है गंगा नदी को बांग्लादेश में। अगला question, question number eleven, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए और बार बार पूछा जाता है। तो इसका उत्तर मेघना नाम से जाना जाता है गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत की सबसे अधिक नौगम्य दो नदियां हैं। भारत की सबसे अधिक नौगम्य दो नदियां हैं। तो इसका उत्तर गंगा एवं ब्रह्मपुत्र है भारत की सबसे अधिक नौगम्य दो नदियां। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती? तो इसका उत्तर गंगा ब्रह्मपुत्र। तो गंगा ब्रह्मपुत्र सुंदरबन का डेल्टा बनाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। तो इसका उत्तर उत्तराखंड तथा तिब्बत में स्थित है गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तिब्बत में बहने वाली सांगपो किस राज्य से होकर भारत भारत में प्रवेश करती है? तो इसका उत्तर अरुणाचल प्रदेश राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है तिब्बत में बहने वाली सांगपो। चलते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिंधु नदी की लंबाई उतनी ही है जितनी ही ब्रह्मा ब्रह्मपुत्र की, तो यह लंबाई कितनी है? तो सिंधु नदी की लंबाई कितनी है? तो इसका सही उत्तर है दो हज़ार नौ सौ किलोमीटर लंबाई है सिंधु नदी की कुल लंबाई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो इसका सही उत्तर सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र। क्वेश्चन नंबर एटीन, विश्व का सबसे बड़ा नदी माजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? तो इसका सही उत्तर है ब्रह्मपुत्र है।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, तुंगभद्रा नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो इसका सही उत्तर हंगरी नदी है तुंगभद्रा नदी की सहायक नदी। अगला question, question number twenty, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका सही उत्तर सतलुज नदी पर बनाया गया है भाखड़ा नांगल बांध। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका उत्तर है कावेरी नदी पर स्थित है शिव, शिव समुद्रम जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अपने उद्गम स्थल, स्थल में गंगा किस नाम से जानी जाती है? तो इसका सही उत्तर अलकनंदा नदी के नाम से जानी जाती है अपने, अपने उद्गम स्थल में गंगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कौन सी नदी प्रसिद्ध है? तो इसका सही उत्तर कोसी नदी प्रसिद्ध है अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अमरकंटक के पठार से कौन सी नदी निकलती है? तो इसका सही उत्तर सोन, नर्मदा और महानदी निकलती है अमरकंटक के पठार से। Question number twenty five, very very important question, Ayodhya किस नदी के किनारे है? तो इसका सही उत्तर है सरयू नदी के किनारे है अयोध्या। अगला question, question number twenty six, Alaknanda नदी कहाँ से निकलती है? तो इसका सही उत्तर बद्रीनाथ से निकलती है अलकनंदा नदी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, पंजाब की प्रमुख नदियाँ कौन सी है? तो इसका सही उत्तर रावी, ब्यास और सतलज है पंजाब की प्रमुख नदियाँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अरावली पर्वत श्रृंखला किस नदी प्रणाली से विभाजित होती है? तो इसका सही उत्तर है चंबल एवं साबरमती से विभाजित होती है अरावली पर्वत श्रृंखला। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अलकनंदा और पिंडारी नदी का संगम कहाँ पर होता है? तो इसका उत्तर है कर्णप्रयाग में होता है अलकनंदा और पिंडारी नदी का संगम। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, अलकनंदा नदी और भागीरथी भागीरथी नदी के संगम का क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर देवप्रयाग उत्तराखंड है अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी के भागीरथी नदी के संगम। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, आर्य किस नदी को ज़्यादा महत्व देते थे? तो इसका सही उत्तर है सरस्वती नदी को ज़्यादा महत्व देते थे आर्य। अगला question, question number thirty two, India शब्द की व्युत्पत्ति किस नदी के नाम पर हुई है? इंडिया शब्द की व्युत्पत्ति किस नदी के नाम पर हुई है? तो इसका सही उत्तर है सिंधु नदी के नाम पर हुई है इंडिया शब्द की व्युत्पत्ति। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इंदिरा गांधी नहर में पानी का स्रोत कौन सी नदियां है? तो इसका सही उत्तर सतलज और ब्यास नदियां है इंदिरा गांधी नहर में पानी का स्रोत। चलते हैं अगले क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पे पूरे 50 क्वेश्चन कवर किए गए। मैंने यहाँ पे वही क्वेश्चन लिए जो आपकी एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और आपके फेसबुक या व्हाट्सअप के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों अभी तक हमारे Dream KBC GK YouTube channel में हमने एक हज़ार से भी ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर दे हैं, कर दिए हैं। तो कुछ वीडियो में पचास, पाँच सौ, पाँच सौ, हज़ार हज़ार क्वेश्चन के वीडियोस भी आप भारत के किसी भी राज्य के बारे में, जीके के किसी भी टॉपिक पर हमारे चैनल के नाम से आप सर्च करेंगे तो आपको वीडियो अवश्य मिलेगा, चाहे केमिस्ट्री हो, भूगोल हो या आप जीके के किसी भी टॉपिक पर सर्च करेंगे तो आपको वीडियो अवश्य मिले। एग्जाम्पल, आप किसी भी राज्य के बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में सर्च कर रहे हो, आपको नॉलेज जानना है तो Uttar Pradesh GK Dream KBC GK के नाम से सर्च कीजिए। या राजस्थान के बारे में जानना है तो Rajasthan GK Dream KBC GK के नाम से सर्च करेंगे तो राजस्थान के बारे में वीडियोस मिलेंगे। कुछ राज्य के बारे में हमने पाँच सौ पाँच सौ क्वेश्चन के वीडियोज़ हमने डाले हैं, तो आप वीडियो सब देखते रहिए कि हमने यहाँ पे एक प्रयास किया है कि आपको सर्वग्राही नॉलेज प्रोवाइड करने का। यहाँ पे आप सारे वीडियो आप टाइम टाइम पे देखते रहेंगे तो आपका नॉलेज बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा, उसकी मैं पूरी गारंटी देता हूँ। हमारा प्रयास रहता है कि हम हर रोज़ आपके लिए एक एटलीस्ट पचास क्वेश्चन का वीडियोस प्रोवाइड करते रहे। कभी-कभी वीडियोस हम प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं तो हमारी साइड में जॉब भी करते होते हैं तो वो जॉब पे भी जाना होता है, इसलिए कभी-कभी वीडियोस नहीं आता है। निश्चिंत रहे, टाइम टाइम पे वीडियो आपको मिलते रहेंगे और हमारा प्रयास रहेगा कि आपका नॉलेज बहुत ही स्ट्रांग हो। आप जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, कौन बनेगा करोड़पति प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपको सफलता अवश्य मिले। Question number thirty four, Ujjain किस नदी के तट पर स्थित है? उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। कृपया जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है उज्जैन। अगला question, question number thirty five, very very important question है। ऋग्वेद में उल्लेखित करीब 25 नदियों में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी थी? तो इसका सही उत्तर है सरस्वती नदी थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, कच्छ के रण में कौन सी नदी समाहित होती है? तो इसका सही उत्तर लूनी नदी समाहित होती है कच्छ के रण में। अगला question, question number thirty seven, Karnataka राज्य में स्थित जोग प्रपात किस नदी पर है? तो इसका सही उत्तर शरावती नदी पर है, कर्नाटक राज्य में स्थित जोग जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, काली नदी कहाँ से निकलती है? तो इसका सही उत्तर काली नदी लिपुलेख दर्रे के पास काला पानी से निकलती है और धौली गंगा इसकी प्रमुख सहायक नदी है। Question number thirty nine, Kaveri नदी कहाँ से निकलती है?
तो इसको तो ब्रह्मगिरी ब्रह्मागिरी पहाड़ी से निकलती है कावेरी नदी कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कावेरी नदी का मुहाना स्थल कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर है बंगाल की खाड़ी है कावेरी नदी का मुहाना स्थल। अगला question, question number forty one, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। कावेरी नदी जल विवाद किन दो राज्यों के मध्य है? इसका सही उत्तर है कर्नाटक तथा तमिलनाडु राज्य के मध्य है कावेरी नदी जल विवाद। अगला question, question number forty two, किस नदी के किनारे पर प्रसिद्ध महाबल महाकालेश्वर स्थित मंदिर है? किस नदी के तट पर किनारे पर प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर है? तो इसका सही उत्तर नर्मदा नदी के तट पर है प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, किस नदी के तट पर केदारनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो इसका सही उत्तर केदारनाथ धाम मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर गोदावरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किस नदी को प्रारंभ में अरुणा के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर कोसी नदी को प्रारंभ में अरुणा के नाम से जाना जाता है। Question number forty seven, Krishna नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर महाका महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ पर है कृष्णा नदी का उद्गम स्थल। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, कौन सा दर्रा सतलज सतलुज नदी घाटी में स्थित है? कौन सा दर्रा सतलुज नदी घाटी में स्थित है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर। इस क्वेश्चन का सही उत्तर शिपकी ला दर्रा। तो सिप किला दर्रा सतलुज नदी घाटी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कौन सी नदी कपिल धारा जलधारा प्रपात का निर्माण करती है? तो कपिल जलधारा प्रपात कौन सी नदी निर्माण करती है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर नर्मदा नदी। नर्मदा नदी कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण करती है। Question number fifty, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। कौन सी नदी गंगा के बाएं किनारे पर नहीं मिलती है? एकमात्र नदी है। इसका सही उत्तर है यमुना नदी है, जो गंगा के बाएं किनारे पर नहीं मिलती है, दाएं किनारे पर मिलती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सी नदी बंगा बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? तो इसका सही उत्तर है ब्रह्मपुत्र नदी, बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, सतलज नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो इसका सही उत्तर ब्यास नदी है, सतलज नदी की सहायक नदी। तो दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो पे।